नमस्कार किसान भाइयों, एक घोड़ा देखिए आप। कितनी उम्र हो रही होगी नकुल इसकी?
ये होगा जी डेढ़ साल का।
अच्छा अभी तो फिर तो दांतों में होगा यो।
हाँ दांतों में है।
अच्छा तो ये इन्होंने कहाँ से ख़रीदा था?
ये तो भैया भैया ही लाया था पता नहीं।
अच्छा चलो किसान भाइयों, अभी एक दिन मैं इसकी और थोड़ी सी जो हमारी वीडियो में है दूसरी घोड़ी, उसके साथ में बाँध के जो है इसके आपको फोटोग्राफ दिखाऊँगा। ये देखिए, अभी हम इस घोड़े के लिए बिल्कुल नए हैं, ना ये हमें जानता ना पहचानता, इसे भाई को तो पहचानता, ये नकुल है, नकुल Rajpura. तो किसान भाइयों, इनके पास भी एक घोड़ी है। तो ये बच्चा जो है, ये मैं ये सुन के आया था कि ये कल्टीवेटर में चल के इसने कल्टीवेटर में ईख जोती। तो किसान भाइयों, अगर मुझे फोटोग्राफ मिल गया तो मैं वीडियो में ज़रूर डाल दूँगा।
पाँच पाँच भी एक ढीन एक टाइम में।
अच्छा तो मतलब ये जो काठी बांधे, काठी में ही बाँध का कडेर?
नहीं जैसे
अच्छा छाती पे वो जो मान ले हाँ।
वैसे चलता है।
अच्छा अच्छा। और वैसे असील है, कोई खोल ले, कोई बंद हो।
हाँ जी कोई कुछ नहीं।
अच्छा तो किसान भाई आप देख सकते हैं, घोड़ा जो है, ले ले।
काठी पर मतलब कैसी सवारी करो।
हम्म किसान भाइयों, इस घोड़े की सबसे बड़ी खासियत यही है कि ये असील है, सीधा बहुत है। ये जो है इनके पास भी जाता रहता है, इनके घर पे भी आ जाए, कभी कई कई दिन रह जा। और जो है ये अभी मतलब गंगा स्नान जा लिया ये?
ना जी गंगा स्नान नहीं गया।
इसकी अपनी घोड़ी के साथ इसकी रेस वेस करके देखी कुछ?
नहीं चलता बढ़िया है वैसे घोड़ी के साथ भगाया नहीं है कभी।
अच्छा मतलब वैसे वैसे रोड पर बढ़िया दौड़ा।
रोड पर बहुत बढ़िया चला है जी।
अच्छा तो किसान भाइयों, मैं इसकी एक दिन अच्छा अच्छा तीस पैंतीस पे बढ़िया जाए जा लग के।
तीस पैंतीस की दूरी के आराम चल जाओ। बढ़िया जाएगा जी टॉप बढ़िया।
अच्छा और ये जो ये सारी घोड़ी जो है, ये कहाँ तक दौड़ा के देखी आपने? मतलब जैसे जो बढ़िया टॉप मार दे हो।
बस घोड़ी तो शौक के लिए है जी बस खेतों वेतों पे चले गए ऐसी।
अच्छा अच्छा वैसे तांगा वांगा तो है ना, तांगे में जुड़ती है वो भी?
तंगा भी है तंगे में वो कभी कभार चले गए दूसरी।
अच्छा अच्छा ये जो घोड़ा है, इसके मालिक का क्या नाम है?
इसके मालिक का नाम है जी केशव।
केशव। तो किसान भाइयों, अब देख सकते हैं, थोड़ा सा हमारे यहाँ घोड़े का शौक़ भी अब दोबारा आने लगा है। और ये जो बच्चा है, काफ़ी बढ़िया है। और मैं इसकी वीडियो इसीलिए बनाने आया था कि मुझे जब पता चला कि भाई घोड़ा कल्टीवेटर में चला है, कई कई बीघे एक जोती तो मैं कहा भाई ये तो एक अनोखी सी बात है, क्योंकि वज़न खींचते तो दौड़ते हुए तो बहुत देखे। तो इसके फ़ोटोग्राफ वगैरह मिल सकते हैं कोई? उस टाइम पे तो मैं था नहीं जो वीडियो बनती।
जी उस टाइम देखनी पड़ेगी जी वीडियो तो इसकी उस टाइम की किसी ने बना रखी हो तो।
अच्छा वैसे है कुछ कि, किसी पे मिल सकती है?
नहीं हाँ जी मिल सकते हैं भीड़ खड़ी खड़ी रहती वहाँ पे।
अच्छा भीड़ खड़ी रहती, किसी ने फ़ोटो ज़रूर खींचे होंगे। तो किसान भाइयों, मैं इसकी जो है वीडियो या कोई स्नैपशॉट जो है इसके उस टाइम के ज़रूर दिखाऊँगा।
बिल्कुल खच्चे होंगे।
तो इसका घोड़े का नाम वाम क्या रख रखा?
बस नाम तो दूसरी पता।
अच्छा और वैसे ये नस्ल जो है मारवाड़ी है कौन सा? मुझे मारवाड़ी लग रहा है, इसका मुंह देखूँ एक बोले।
भाई मैं इतना जान थोड़ा इसका कंसीरी देखो इसकी।
हाँ किसान भाइयों, आप ही देख के बताओ किसान भाइयों, हमें अभी इतना तजर्बा घोड़ों का हुआ नहीं, लेकिन ये जो है मुझे मारवाड़ी या काठियावाड़ी में से कोई समय से एक ही लग रहा है या मिक्स ब्रीड भी हो सकती है, लेकिन घोड़े की ये खासियत बताइए, इसकी ये असील बहुत है।
कंसीरी वाला घोड़ा।
कोई भी कहीं खोल लो, कैसी बांधो, सीधापन बहुत है घोड़े के अंदर। तो किसान भाइयों, आपको घोड़ा ज़रूर अच्छा लगा होगा, please like, share and subscribe.
हाँ विशाल।
धन्यवाद, जुड़े रहिए।
बस।